जिनकी सिट्रिजिन या मोंटेलुकास्ट टैबलेट खाते हैं या एंटी एलर्जिक दवाइयाँ चल रही हैं, उन लोगों के लिए बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। अगर आपको भी गले में बार बार बलगम बनता है, अगर आपको एलर्जी रहती है, छींकें आती हैं, बहुत ज़्यादा आपको गले में इरिटेशन होता है, कई बार आपको बहुत ज़्यादा छींक आने के साथ में आपको नाक से पानी आना स्टार्ट हो जाता है, आँखों से पानी आना स्टार्ट हो जाता है, अगर आपको भी प्रॉब्लम है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसी मेडिसिन बताने वाला हूं जिनकी मदद से आप एलर्जी और जिनको भी एलर्जी के लक्षण हैं, एलर्जी से जो लोग परेशान हैं, जो लोग सिट्रिजिन खा खा के परेशान हैं, जो लोग बहुत ज़्यादा मोंटेलुकास्ट खा के परेशान हैं, कई सारी एंटी एलर्जिक मेडिसिन खा के परेशान हैं, लेकिन उनको कोई रिलीफ नहीं है और बहुत ज़्यादा हताश हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, तो उन सभी को ये वीडियो एक बार ज़रूर देखना चाहिए और हो सके तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ या अपने सोशल मीडियाज़ पर ज़रूर शेयर करना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो का कई लोग इंतज़ार कर रहे हैं। इस तरीके से आप अपनी एलर्जी को ठीक कर सकते हैं। सो हाय एवरीवन, मेरा नाम डॉक्टर लोकेंद्र है। मैं आप सभी को आज इस वीडियो में बताऊंगा एलर्जी को ठीक करने के कुछ उपाय। सो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। लेकिन शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको इस चैनल पर मिलती रहेंगी। सो फ्रेंड्स, सबसे पहली चीज़ जो मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा एलर्जी के लिए, आपको लेना चाहिए justicia adhatoda. justicia adhatoda से रिलेटेड मैंने एक वीडियो आपको पहले भी अपलोड किया था, जिस वीडियो में आप सभी ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया था और बहुत लोगों ने उस वीडियो को देखा था और कई लोग उस वीडियो को देख के ठीक भी हुए हैं। तो justicia adhatoda का जो वीडियो मैंने अपलोड किया था, उस वीडियो में एक छोटा सा कंफ्यूजन आप सभी को लग रहा था कि justicia adhatoda कैसे लेना है। तो आज इस वीडियो में ये भी क्लियर करूंगा justicia adhatoda कैसे लेना चाहिए। तो justicia adhatoda ऐसे मरीजों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही इफेक्टिव दवा है जिनको बार बार जुकाम खांसी होता है, रिकरेंट कफ कोल्ड जिसे हम कहते हैं, जिनको रिकरेंट कफ कोल्ड होता है, जिसे हम बहुत कॉमन भाषा में कहते हैं कि इम्यूनिटी कम होने की वजह से बार बार जुकाम खांसी अगर किसी को हो रहा है तो ऐसी स्थिति में justicia adhatoda बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। जिनको छींकें बार बार आती है, जिनको नाक से पानी आता है, जिनको एलर्जी के लक्षण हैं और जो लोग बहुत ज़्यादा गले की समस्याओं से परेशान हैं, जिनको बलगम जमा रहता है, ऐसे लोगों के लिए justicia adhatoda बहुत सुपर मेडिसिन है। इसके बहुत ही अच्छे बेनिफिट्स आपको मिल सकते हैं।
justicia adhatoda मेडिसिन आपको कैसे लेना चाहिए? देखिए, अगर किसी को एक्यूट प्रॉब्लम है, यानी कि हाल फिलहाल में किसी को परेशानी हुई है, किसी को हाल फिलहाल में प्रॉब्लम हुई है, ऐसी स्थिति में आपको ध्यान रखना चाहिए चार बूंदें सुबह, चार बूंदें दोपहर, चार बूंदें शाम को लेना चाहिए। और ऐसे मरीज जिनको लंबे समय से प्रॉब्लम है, यानी कि दो साल हो गए, एक साल निकल चुका है, पाँच साल से वो दवाइयाँ खा रहे हैं एलर्जी के लिए, या कई सालों से वो दवाइयाँ खा खा के परेशान हैं लेकिन उनको कोई रिलीफ नहीं मिल रहा है, ऐसी स्थिति में उनको क्रॉनिक कंडीशन की कैटेगरी में रखा जाता है। तो अगर किसी को क्रॉनिक कंडीशन है, ऐसी स्थिति में मरीज को पंद्रह दिन में चार बूंद लेना चाहिए, यानी कि महीने में दो बार, यानी पंद्रह दिन में एक बार ले लिया, फिर उसके पंद्रह दिन बाद फिर से आपने चार बूंद ले लिया वन एम पोटेंसी का, और ये आपको दस से पंद्रह डोज लेने हैं, यानी कि एक महीने में आपने दो डोज ले लिए, दो महीने में आपके चार डोज हो जाएंगे, तीन महीने में आपके छः डोज हो जाएंगे, ठीक है, चार महीने में आपके आठ डोज हो जाएंगे, पाँच महीने में आपके दस डोज हो जाएंगे, छः महीने में आपके बारह डोज हो जाएंगे। तो ये पाँच से छः महीने तक आपको लेनी है, जिसमें आपके दस से बारह डोज जो हैं कंप्लीट हो जाएंगे। तो आप इस तरीके से justicia adhatoda मेडिसिन को लीजिएगा, बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है और एलर्जी के केस में, रिकरेंट कफ कोल्ड के केस में बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। दूसरी मेडिसिन दोस्तों मैं आपके साथ रिकमेंड करना चाहूँगा हिस्टामिनम। हिस्टामिनम एक बहुत ही स्पेसिफिक मेडिसिन है जिनको हिस्टामिन रिलीज होने की वजह से प्रॉब्लम होती है, स्पेशली जो लोग सिट्रिजिन खाते हैं, जिनको सिट्रिजिन खाने से आराम मिल जाता है, जो मॉन्टेलुकास्ट टैबलेट खाते हैं या अदर डिफरेंट डिफरेंट तरीके की वो मेडिसिन खाते हैं, चाहे वो होम्योपैथिक हो या एलोपैथिक हो या आयुर्वेदिक हो या होम रेमेडीज़ हो, लेकिन कोई रिलीफ अगर उनको नहीं मिल रहा है तो ये मेडिसिन बहुत इफेक्टिव है। हिस्टामिनम थर्टी पोटेंसी उनको चार बूंद सुबह, दोपहर एंड शाम को, यानी तीन टाइम लेना चाहिए, जिसे हम मेडिकल लैंग्वेज में टीडीएस कहते हैं। तो ये मेडिसिन बहुत इफेक्टिव है, एडल्ट्स को लेना चाहिए ये, यानी कि बड़े लोगों को लेना चाहिए। बच्चों की अगर हम बात करें तो दो बूंद सुबह, दो बूंद शाम के बच्चों को दे सकते हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। अगर बात करें कि किन लोगों को लेना चाहिए तो मैं आपको बता चुका हूँ, जिनकी सिट्रिजिन या एंटी एलर्जिक दवाइयाँ चल रही हैं उन लोगों के लिए बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है हिस्टामिनम थर्टी पोटेंसी। हालांकि मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ, लेकिन कई लोगों को ये कंफ्यूजन था, हमारे व्यूअर्स, हमारे ऑडियंस को ये कंफ्यूजन था कि justicia adhatoda और हिस्टामिनम कैसे लेना है। इन दोनों मेडिसिन को साथ में भी ले सकते हैं, लेकिन आप आधा घंटे का या 20 से 25 मिनट का, 20 से 30 मिनट का अंतर रखें तो ज़्यादा अच्छा है, राइट। अब अगर हम बात करें तीसरी मेडिसिन के बारे में दोस्तों, तो मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा एलरिन। ये न्यू लाइफ का बहुत अच्छा मेडिसिन है। ये कोई पेड एंड प्रमोशनल वीडियो नहीं है, ये एक्सपीरियंस बेस्ड वीडियो है, यानी कि एलर्जी के कई केसेस इससे ठीक हुए हैं, कई केसेस को, कई ऐसे मरीज़ थे जिनको रिलीफ हुआ है। तो एलर एन आपको मार्केट में मिल जाएगा, एलर्जी ड्रॉप्स के नाम से आता है, एलर एन के नाम से, न्यू लाइफ का है ये, एक सौ दस रुपये के आसपास आपको मार्केट में मिल जाता है। अब अगर हम बात करें कि इसके अंदर कौन सी कौन सी दवाइयाँ हैं और कौन से कौन से रोगों में ये उपयोग होती है, तो देखिए जिनको म्यूकस से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है, जो नोज की म्यूकस प्रॉब्लम उनकी करती है, या उनको थ्रोट की प्रॉब्लम हो, होती है, जैसे थ्रोट इरिटेशन होना, गले में खिचखिच होना, गले में खराश होना, गले में बहुत ज़्यादा पेन कभी कभार महसूस होना, उसके साथ में बलगम होना, इस तरह के प्रॉब्लम्स में ये ठीक करता है। स्पेशली ये एलर्जी के लिए है, थोड़ा बहुत अगर पेन होता है तो इससे आराम मिल जाता है। अगर किसी को ब्रोंकियल प्रॉब्लम है, अगर किसी को लैरिंजियल कैटरल है, स्नीजिंग आती है, छींकें बहुत ज़्यादा आती हैं, उनको आँखों से नाक से पानी आता है, ऐसे लोगों के लिए बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। इसके अंदर बहुत सारी दवाइयाँ मिली हुई हैं, जैसे अमोनियम है, इसके साथ में इक्लिप्टस है, आर्सेनिकम आयोडेटम है, इसके साथ में बहुत सारी मेडिसिन जैसे नेट्रम आर्सेनिकम है, सबडिल्ला है, सैंग्विनेरियम है, इसके साथ में ट्यूरिकम मेडिसिन मिला हुआ है, एलियम सीपा मिला हुआ है। बहुत सारे ऐसे मेडिसिन हैं जो इस दवा के अंदर, इस फॉर्मूले के अंदर मिलाए गए हैं। तो एलर एन भी आप ले सकते हैं। अगर हम बात करें कैसे लेना चाहिए, तो इसकी 20 से 25 बूंदें आपको दिन में तीन बार लेनी चाहिए, यानी सुबह, दोपहर एंड शाम को एक चौथाई आप पानी लीजिएगा, हल्का सा गुनगुना ले लीजिएगा और उसमें आप 20 से 25 बूंदें दिन में तीन बार ले सकते हैं। इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं और बहुत अच्छे तरीके से ये मेडिसिन बीमारियों को, एलर्जी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को ठीक करता है। अगर हम बच्चों की बात करें तो ये 10 से 15 बूंदें, यानी कि तीन बार सुबह, दोपहर एंड शाम को 10 से 15 बूंदें दे सकते हैं। बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं, बच्चों के लिए भी बहुत ही इफेक्टिव दवा है। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हमने जाना Aller N Histaminum 30 and Justicia 30 and 1 M potency के बारे में। ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं, और अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो सुपर थैंक्स की मदद से आप सपोर्ट कर सकते हैं। और अगर आप हमारे कुछ ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं जो स्पेशल मेंबर्स के लिए बनाई गई हों तो आप हमारी मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं। एक ऐसा स्पेसिफिक वीडियोस वहां पर अपलोड होता है जिसकी मदद से आप एक अलग और एक डिफरेंट वीडियोस देख पाते हैं। सो मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत हेल्पफुल होगा, और पिछला वीडियो जो अगर आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, उसमें भी काफ़ी हद तक हमने बहुत सारी चीज़ें कवर की हुई हैं। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि कई सारे लोग हैं जो एलर्जी से परेशान हैं और एलर्जी से एलर्जी की दवाइयाँ खा रहे हैं लेकिन उनको कोई रिलीफ नहीं है। मुझे आशा है इस वीडियो को आप ज़रूर शेयर करेंगे और अपने दोस्तों को ज़रूर भेजेंगे। मैं फिर मिलता हूँ इसी तरीके से नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thanks watching, have a nice day, जय हिंद।